hello friend, आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Rashid ki business idea और मैं पहुंच गया हूं बिहार के जहानाबाद डिस्ट्रिक्ट के Babhana Pashu Mandi में। और ये मंडी सप्ताहिक है, प्रत्येक बुधवार को ये मंडी लगता है। और आज की मंडी में कुछ अच्छी गाय देखने को मिल रही है और इस वीडियो में आप लोगों को देसी गाय भी देखने को मिलेगा। ये गाय बिक गई है तो बिकी हुई गाय का भी डिटेल देंगे और एक गाय ये भी सेल हुई है तो सेल गाय का भी डिटेल इस वीडियो में जानने को मिलेगा। प्लस देसी गाय का भी डिटेल देंगे, कुछ अच्छी मिल्किंग वाली गाय का भी डिटेल दिया जाएगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर कर दें। और ये मंडी बिहार के जहानाबाद डिस्ट्रिक्ट में स्थित है और जहानाबाद रेलवे स्टेशन से मात्र इस मंडी की दूरी 5 किलोमीटर है। तो सबसे पहले इस गाय का डिटेल जानेंगे, जो कि ये गाय आज की मंडी में सबसे बेस्ट क्वालिटी की गाय उपलब्ध हुई थी। तो सबसे पहले इसी गाय का डिटेल देंगे। देख सकते हैं मात्र 4 दांत की ये गाय है और जो अपने पहले ब्यात पे बताई गई है ऑनर द्वारा, काफ़ी बढ़िया कद काठी में है। देख सकते हैं थनों की बनावट और चारों थनों के बीच में जो गैपिंग है वो भी काफ़ी शानदार है। अ, मिल्किंग कैपेसिटी की बात करें तो इस गाय के नीचे में दोनों समय का 17 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी बताया जा रहा है इनके ऑनर द्वारा। और इस गाय का जो आज की मंडी में प्राइस रखा गया है वो 72,000 रखा गया है। 72,000 रुपये इस गाय का डिमांड किया जा रहा है। बच्चा इसके नीचे मेल है, तो 17 लीटर दूध की कैपेसिटी, 4 दांत में गाय है, तो इस एंगल से भी देख सकते हैं। चलिए एक आगे और शानदार गाय देखने को मिली, जो कि काफ़ी अच्छी गाय ये भी है और ये गाय भी 4 दांत की है। तो कोशिश करता हूँ कि वीडियो में हर तरह की गाय दिखाई जाए, जैसे 4 दांत में अच्छी मिल्किंग वाली, यानी डेयरी फा-, फार्मर भाई जो हैं उनके हिसाब से इस तरह की गाय बढ़िया होगी। तो कोशिश करता हूँ कि बढ़िया डिटेल दिया जाए गायों का। ये 4 दांत की गाय है, देख सकते हैं, जर्सी ब्रीड में गाय है ये। और इसके नीचे 18 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी बताया जा रहा है दोनों समय का। थनों की बनावट देखें, काफ़ी शानदार थन बनाकर रखी है और 18 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी बताया जा रहा है। और इस गाय का जो डिमांड आज की मंडी में रखा गया है वो 70,000 बताया जा रहा है। 70,000 रुपये इस गाय का डिमांड रखा गया है। बच्चा इसके नीचे भी मेल है, बछड़ा बच्चे के साथ में है गाय, देख सकते हैं बच्चा। अगली गाय के तरफ चलेंगे और जानेंगे इस गाय का डिटेल, जो कि ये गाय भी काफ़ी बढ़िया है मिल्किंग में। और इस गाय के जो ऑनर हैं गाय को घुमा कर दिखा रहे हैं, देख सकते हैं काफ़ी अच्छी गाय ये भी। और ये गाय भी अपने पहले ब्यात में ही है और ये गाय भी 4 दांत में ही बताई जा रही है। तो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, ये तीसरी नंबर की इस वीडियो की गाय देख पा रहे हैं आप, और तीनों ही 4 दांत पे गाय है। तो काफ़ी शानदार गाय ये भी। 16 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी इस गाय के नीचे में बताया जा रहा है दोनों समय का।
देख सकते हैं इस एंगल से गाय को। 16 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी है और 65,000 इसका रेट बताया गया है। थनों की बनावट देख सकते हैं जो कि काफ़ी बढ़िया गैपिंग भी है चारों थनों के बीच में। 16 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी, पैंसठ हज़ार रुपये डिमांड बताया गया है। बच्चा मेल है इसके नीचे, चार दांत की ये गाय है। एक बार इस एंगल से भी देख ले पूरा, तो काफ़ी बढ़िया। चलिए जो गाय सेल हो गई है उसका डिटेल देता हूँ, उसके बाद फिर देसी गाय का डिटेल वीडियो के लास्ट में आप लोगों को जानने को मिलेगा। तो आज की मंडी में फाइनली ये गाय बिक चुकी है और काफ़ी बढ़िया ये भी गाय है जो कि दूसरी ब्यात में ये गाय देख पा रहे हैं आप, छः दांत की है और मिल्किंग कैपेसिटी इस गाय के नीचे में चौदह लीटर दोनों समय का बताया जा रहा है। तो आज की मंडी में यह गाय कितने में सेल हुई है वो बताना चाहूँगा। अडर की जो बनावट है देख सकते हैं, छः दांत की गाय है, चौदह लीटर मिल्किंग कैपेसिटी है और आज की मंडी में ये गाय फोर्टी नाइन थाउजेंड में सेल हो गई है। उनचास हज़ार रुपये में ये गाय आज की मंडी में बिकी है। बच्चा इसके नीचे फीमेल है, ये प्लस पॉइंट है। तो मार्केट का रेट देख सकते हैं, कुछ ज़्यादा बढ़ा चढ़ा हुआ मार्केट में अभी प्राइस चल रहा है। और दूसरी गाय जो कि ये सेल हुई है, तो ये गाय का भी डिटेल आप लोगों को देंगे। और ये गाय अब लोडिंग करने के लिए ले जाया जा रहा है और ब्लैक वाली भी गाय इसी गाड़ी पे जाएगी, जो कि एक ही जगह की दोनों ही गाय है। तो दोनों का एक बार वीडियो वहाँ पर भी दिखाएंगे आप लोगों को। तो देख सकते हैं इस गाय को, जो कि ये गाय दांत में मिल चुकी है और इसके नीचे मिल्किंग कैपेसिटी दोनों समय का बारह लीटर बताया गया है और चौवालीस हज़ार रुपये में ये गाय बिकी है। फोर्टी फोर थाउजेंड में आज की मंडी में ये गाय सेल हुई है और बच्चा इसके नीचे भी मेल है, बछड़ा बच्चे के साथ में है। तो देखा आपने इस गाय को और जाना इसका डिटेल। जो ब्लैक वाली गाय सेल हुई थी मैंने बताया आपको, फर्स्ट जो बिकी हुई गाय का डिटेल दिया था। और ये गाय जो कि दोनों गाय का डिटेल मैंने बिका हुआ दिया, दोनों गाय यहाँ पर लोड कर दिया गया है और जहाँ इस गाय का स्थान होगा वहाँ ले जाया जा रहा है। तो काफ़ी बढ़िया जो कि दो गाय सेल हुई मंडी में और प्राइस आप लोगों ने जाना। तो चलिए आगे, यहाँ पर एक आयर शायर की गाय देखने को मिली है, तो इसका डिटेल देंगे, उसके बाद फिर देसी गाय के तरफ चलेंगे और उसका भी डिटेल देंगे। देख सकते हैं ये गाय आयर शायर की क्रॉस ब्रीड है, ओरिजिनल नहीं है लेकिन काफ़ी बढ़िया। और दांत में हालांकि ये गाय मिल चुकी है। ब्यात की बात करें तो दूसरी ही ब्यात ये गाय की बताई जा रही है कि दूसरे ब्यात में है ये। मिल्किंग कैपेसिटी इसके नीचे भी दोनों समय का चौदह लीटर बताया गया है इनके ऑनर द्वारा। और इस गाय का जो कि आज की मंडी में जो डिमांड बताया जा रहा है वो फिफ्टी वन थाउजेंड बताया जा रहा है। इक्यावन हज़ार रुपये इस गाय का रेट रखा गया है आज की मंडी में। देख सकते हैं थनों की बनावट वगैरह और जो चारों थनों के बीच में गैपिंग है वो भी देख सकते हैं। पीछे का जो लेवटी है उसमें गैपिंग कुछ कम है, हालांकि बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन ठीक ठाक भी है। बच्चा इसके नीचे मेल है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, जानते हैं यहाँ पर देसी गाय का डिटेल। और ये जो गाय देख पा रहे हैं आप, गिर ब्रीड की गाय, जो कि गिर में परसेंटेज अगर इसमें बात की जाए तो मेरे हिसाब से लगभग 70 परसेंट के आसपास है। तो इसका पूरा डिटेल देंगे आप लोगों को। गाय दांत में मिल चुकी है, इस एंगल से देखें आप लोग, और 70 परसेंट तो ज़रूर होना चाहिए, हो सकता है कम भी हो, तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं। 70 ना होगा तो मेरे हिसाब से 65 तो ज़रूर होना चाहिए। ये गाय दांत में मिल चुकी है और 8 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी इस गाय के नीचे में दोनों समय का बताया जा रहा है। और आज की मंडी में इस गाय का जो रेट रखा गया है 41,000 रखा गया है। देख सकते हैं इस एंगल से इकतालीस हज़ार रुपये डिमांड रखा गया है। बच्चा इसके नीचे मेल है, बछड़ा बच्चे के साथ में। और दूसरी जो कि देसी गाय यहाँ पर देख पा रहे हैं, इसका भी डिटेल देंगे आप लोगों को। देख सकते हैं काफ़ी अच्छी गाय ये भी है, अपनी देसी ब्रीड की, रेड सिंधी और गिर क्रॉस ऐसा कह सकते हैं इस गाय को, या फिर साहिवाल और रेड सिंधी क्रॉस भी कह सकते हैं। तो क्रॉस ब्रीड को जज करना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन मेरे हिसाब से ये गिर क्रॉस ही में है। गिर की यहाँ पर परसेंटेज इस गाय में भी देखने को मिल रही, जैसा कि सींगों की बनावट हो या फिर माथे की चौड़ाई, तो जहाँ तक मुझे लग रहा है, और थनों की बनावट देख सकते हैं। तो इस एंगल से भी देखें आप इस गाय को, और आप लोग ज़रूर कमेंट करें कि कौन से ब्रीड से क्रॉस है। मुझे जहाँ तक लग रहा है गिर का क्रॉस ब्रीड ये गाय है। दांत में मिली हुई है, 12 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी है इसके नीचे दोनों समय का। और इस गाय का जो आज की मंडी में डिमांड रखा गया है वो 51,000 मांगा जा रहा है इसका प्राइस। लेकिन फाइनल प्राइस की अगर बात करें तो जैसा कि इनके ऑनर ने कहा कि इस गाय का फाइनल प्राइस 45,000 लगेगा और बच्चा फीमेल है, ये प्लस पॉइंट है इस गाय के साथ में। तो चलिए आगे एक और देसी गाय है, उसका भी डिटेल देना चाहेंगे। देख सकते हैं जो कि ये भी गाय देसी ब्रीड में, दांत में ये भी गाय मिल चुकी है, ब्यात में दूसरी बताई जा रही है, दूसरे ब्यात की ये गाय है। और एक बार इस एंगल से आपको दिखाना चाहेंगे, देख सकते हैं 10 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी है इस गाय के नीचे में। और इस गाय का जो डिमांड बताया जा रहा है आज की मंडी में वो 35,000 बताया जा रहा है। पैंतीस हज़ार रुपये इस गाय का डिमांड रखा गया है, जो कि प्राइस मुझे ठीक लगा। आगे जो गाय का डिटेल दिया देसी गाय का, उसकी तुलना में कहीं ना कहीं मुझे प्राइस इसका ठीक लग रहा है। हालांकि दांत में मिली भी है गाय दूसरे ब्यात में, और 10 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी बताया गया है। पैंतीस हज़ार रुपये इस गाय का रेट रखा गया है। बच्चा मेल है इस गाय के नीचे में, बछड़ा बच्चे के साथ में है। तो ये गाय दोनों टाइम में मेरे हिसाब से तो लगभग छः साढ़े छः लीटर तक दूध निकालेगी और निकालना भी चाहिए। आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये गाय कितना मिल्क निकालेगी और कितने तक में लेना ठीक होगा। तो चलिए वीडियो को यहीं करते हैं अंत। वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर ज़रूर कर दें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें।